नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हो ENTERTAINMENT 4 YOU। और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बॉलीवुड फिल्म khuda gawah के BOX OFFICE COLLECTION, film से जुड़ी बहुत सारी अननोन फैक्ट। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, khuda gawah एक ऐसी फिल्म थी जिसे सबने पसंद किया, बच्चे बूढ़े और सभी ने, फैमिली ने भी, क्योंकि फिल्म के गाने इतने ज़्यादा अच्छे थे और फिल्म में amitabhbachchan की एक्टिंग बादशाह खान की ज़बरदस्त और लाजवाब थी। तो बात करते हैं फिल्म के बारे में। दोस्तों, khuda gawah को रिलीज़ किया गया था BOX OFFICE पे 7 मई 1992 को और इस फिल्म में लीड रोल में था amitabhbachchan, Sridevi, Nagarjuna, Danny, Kiran Kumar, Ali Khan और अंजना मुमताज जैसे बेहतरीन कलाकार। इस एक्शन एडवेंचर ड्रामा फिल्म को रिलीज़ किया गया था 7 मई 1992 को और फिल्म को प्रोड्यूस किया था नाजिर अहमद और मनोज देसाई ने। वहीं फिल्म को डायरेक्ट किया था मुकुल एस आनंद ने। फिल्म की स्टोरी लिखी थी संतोष सरोज ने और फिल्म के डायलॉग भी उन्होंने लिखे थे, यानी फिल्म के डायलॉग और फिल्म की स्टोरी लिखी थी संतोष सरोज ने। फिल्म को म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। और सबसे बड़ी बात है फिल्म के बारे में कि फिल्म का म्यूजिक काफ़ी ज़्यादा शानदार था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का। जी हाँ दोस्तों, और फिल्म का गाना तू मुझे कबूल मैं तुझे कबूल बहुत ज़्यादा हिट हुआ था उस समय। बात करते हैं पहले फिल्म के BOX OFFICE COLLECTION के बारे में, फिर बात करेंगे फिल्म से जुड़ी बहुत सारी अननोन फैक्ट। तो दोस्तों, khuda gawah ने अपने डे वन पे कमाई की थी 35 लाख रुपए की और फिल्म का इंडिया में नेट कलेक्शन था 6 करोड़ 50 लाख रुपए और फिल्म ने वर्ल्ड वाइड में कमाई की थी 17 करोड़ रुपए की और साथ ही फिल्म का बजट था 5 करोड़ 70 लाख रुपए। तो फिल्म को इंडिया में verdict मिली थी टोटल एवरेज की। और ये फिल्म 1992 की तीसरी हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म थी। फिल्म को imdb पे रेटिंग मिली थी 6.5 आउट ऑफ 10। अब बात करते हैं कि फिल्म को कितने सारे अवार्ड मिले। तो दोस्तों, इस फिल्म के डायरेक्टर मुकुल एस आनंद को बेस्ट डायरेक्टर का फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। साथ ही सपोर्टिंग एक्टर के लिए डैनी को फिल्म फेयर का अवार्ड दिया गया था और साथ ही बेस्ट साउंड के लिए भगत सिंह राठौर और कुलदीप सूद को अवार्ड मिला था। अब बात करते हैं फिल्म से जुड़ी बहुत सारी अननोन फैक्ट। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए क्योंकि वीडियो यहाँ से बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों, इस फिल्म में संजय दत्त को पहले इंस्पेक्टर राजा मिर्जा के रोल के लिए कास्ट किया गया था, लेकिन संजय दत्त ने ये फिल्म छोड़ दी क्योंकि उनका कहना था कि उन्होंने डायरेक्टर मुकुल एस आनंद को 70 दिन दिए थे उनके हिस्से की शूटिंग करने के लिए, लेकिन डायरेक्टर ने 70 दिन सिर्फ amitabhbachchan के लिए शूट किए और उनके लिए शूट नहीं किया। फैक्ट नंबर 2, जब संजय दत्त ने ये फिल्म छोड़ दी तब ये फिल्म का ऑफर किया चंकी पांडे, जैकी श्रॉफ और अजय देवगन के पास में। जैकी से आपने फिल्म करने से मना कर दिया क्योंकि उनके पास डेट नहीं थी और जबकि अजय देवगन के साथ श्रीदेवी काम करना चाहती नहीं थी क्योंकि उस समय अजय देवगन न्यू कमर थे, जिसके बाद श्रीदेवी के कहने पर नागार्जुना को साइन किया गया। फैक्ट नंबर 3, ये फिल्म अफगानिस्तान के हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा देखने वाली हिंदी फिल्म बनी है। ये फिल्म अफगानिस्तान के काबुल में 10 हफ्तों तक हाउसफुल चली थी।
फैक्ट नंबर फाइव, जब इस फिल्म की शूटिंग अफगानिस्तान में हो रही थी तब वहाँ के प्रेसिडेंट ने खुद इस फिल्म की टीम के लिए सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाई थी। फैक्ट नंबर सिक्स, इस फिल्म में पहले amitabhbachchan का एक छोटा सा कैमियो होने वाला था, लेकिन बाद में उनका रोल बड़ा करके लीड रोल में प्ले कर दिया गया। फैक्ट नंबर सेवन, जब amitabhbachchan शूटिंग करने के लिए अफगानिस्तान गए हुए थे तो उन्हें देखने के लिए तकरीबन 10 लाख लोग आए हुए थे amitabhbachchan को देखने के लिए। फैक्ट नंबर एट, हिना का रोल प्ले करने के लिए फराह नाज को ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया क्योंकि जब उन्हें मालूम चला कि इस फिल्म में श्रीदेवी डबल रोल प्ले कर रही हैं, जिसके कारण उन्होंने ये फिल्म करने से मना कर दिया। फैक्ट नंबर नाइन, ये फिल्म amitabhbachchan और डायरेक्टर मुकुल एस आनंद की तीसरी फिल्म थी। इससे पहले वो दोनों अग्निपथ और हम जैसी फिल्म में काम कर चुके थे। फैक्ट नंबर टेन, जब इस फिल्म का अनाउंसमेंट हुआ था तब फिल्म का टाइटल बादशाह खान रखा गया था, जिसके बाद मेकर्स ने इस फिल्म का नाम चेंज करके khuda gawah कर दिया। फैक्ट नंबर इलेवन, डैनी डेन्जोंगपा की दूसरी फिल्म थी जो वो अफगानिस्तान में शूट कर रहे थे। इससे पहले वो फिरोज खान की फिल्म धर्मात्मा भी अफगानिस्तान में शूट कर चुके थे। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, श्रीदेवी से पहले ये फिल्म डिम्पल कपाड़िया को ऑफर हुआ था, लेकिन जब उन्हें मालूम चला कि डिम्पल कपाड़िया का रोल फिल्म में डबल होने वाला है तो उन्होंने एक्स्ट्रा अमाउंट की डिमांड की, जिस वजह से उन्हें फिल्म से बाहर कर दिया गया। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, किरण कुमार से पहले ये फिल्म परेश रावल को ऑफर हुई थी, लेकिन परेश ने ये फिल्म करने से मना कर दिया, जिसके बाद ये फिल्म का ऑफर गया किरण कुमार के पास में। फैक्ट नंबर फोर्टीन, श्रीदेवी ने इस फिल्म में चौथी बार डबल रोल प्ले किया था। इससे पहले वो चालबाज, इससे पहले वो गुरु, चालबाज और लम्हे में डबल रोल प्ले कर चुकी थी। दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.